गुड इवनिंग सबको। तो I hope आप सभी के पास क्या है, पीडीएफ होगी इसकी। लास्ट टाइम पीडीएफ हमने दे दी थी, ठीक है, बट अगर आपके पास पीडीएफ नहीं तो अभी भी डाउनलोड कर लीजिएगा। जो एक्सरसाइज था उसका एक्सप्लेनेशन हम करा देंगे सारा का, ठीक है। तो I hope सबके पास पीडीएफ होनी चाहिए, अगर पीडीएफ है तो बढ़िया है। चलिए सबको गुड इवनिंग, ठीक है। तो दो सेशन है बैक टू बैक, तो ज़्यादा टाइम नहीं लॉस करते हैं, ठीक है। यह एटी वन पेजेस का है फो, मतलब टोटल, तो मान के चलिए कि सिक्सटी या सेवेंटी पेजेस का एक्सरसाइज होगा। आ, सबको गुड इवनिंग। तो इसमें क्या ध्यान देना है ना कि इसको याद नहीं किया जाता, यह जो बुकलेट है ये इसको डाउनलोड करके रखिएगा और समय समय पे इसको अगर आप बनाइएगा ना तो आपको याद आ जाएगा, ठीक है, कि लास्ट टाइम हमने जो पढ़ा था क्या पढ़ा था, उसकी क्या मीनिंग थी, कि मतलब किस कंटेक्स्ट में हमने इसको पढ़ा था। ये सिंपल सा तरीका है याद करने का, सीधे याद नहीं किया जा सकता किसी चीज़ को। अगर आप चाहें कि हर चीज़ को मेमोराइज़ करके रख ले तो ये पॉसिबल नहीं है। तो यह जो Idioms एंड Phrases हैं, all these idioms and phrases are based on animals and birds, ठीक है। तो ये कलेक्शन है उस तरह के Idioms एंड Phrases का जिसमें या तो किसी एनिमल का नेम शामिल होता है या फिर किसी बर्ड का नेम शामिल होता है। हमने हिंदी नहीं लिखी है किसी की क्योंकि ऑप्शन में भी नहीं रहता है और खुद को ही याद करना है तो उतना कोई दिक्कत होना है नहीं। तो शुरू करते हैं, ठीक है। लगभग सभी लोग आ चुके हैं, तो इसको देखा जाए। सब कोई डाउनलोड ज़रूर कर लेना, ठीक है। सभी लोग क्या करोगे, इसको डाउनलोड ज़रूर कर लोगे पीडीएफ को। पीडीएफ का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है। तो क्लास शुरू करें एक बार, ऑडियो के लिए कमेंट कर देना और क्लास शुरू करें इसके लिए भी, ठीक है। और इससे हमें आइडिया लग जाएगा कि मतलब आप सभी तक आवाज़ जा रही है। ऑडियो सही है। चलिए गुड इवनिंग सबको, शुरू करते हैं। हमेशा देखिएगा कि कंटेक्स्ट कहते हैं, ठीक है, there is a thing called context. तो कंटेक्स्ट आपको बता देते हैं, फिर उसके बाद क्या है कि समझ में आएगा, ठीक है। जब भी इस तरह का आप एक्सरसाइज कीजिएगा, किसी भी बुक से हो, किसी भी मटेरियल से हो, तो वहाँ पे क्या होगा, नॉर्मली क्या होता है, दो सेंटेंसेस होते हैं, या तो वहाँ दो सेंटेंसेस होंगे आपके पास, या फिर सेंटेंस जो होगा वो दो पार्ट्स में होगा, ठीक है। या तो दो सेंटेंसेस होंगे या फिर दो पार्ट्स में सेंटेंस होगा, ठीक है। इसमें जो पहला जो हिस्सा होगा वह आपको कंटेक्स्ट देगा। क्या देगा? कंटेक्स्ट। तो कंटेक्स्ट की मीनिंग हम आपको समझा देते हैं, कंटेक्स्ट होता क्या है, ठीक है। आ, सबको प्रणाम।
तो देखिए कंटेक्स्ट की मीनिंग क्या होती है, what is the actual meaning of context जब हम लोग बोलते हैं तो। तो अगर हम आपको बोले एक वाक्य लिखें वी हैव डैश टाइम, और आप हमसे हम अगर हम आप ही से पूछते हैं कि बताइए यहाँ पे लिटिल होगा या फिर अ लिटिल होगा, तो आपका क्या आंसर होगा। अगर एक हम फिलर देते हैं आपको, एक रिक्त स्थान देते हैं वी हैव डैश टाइम, और आपसे पूछते हैं कि बताइए यहाँ पे लिटिल होगा या फिर अ लिटिल होगा, तो आप क्या आंसर करेंगे। हमें लगता है ये सवाल शायद इंग्लिश में था इसलिए आपको दिक्कत हुई, तो हम एक और सवाल देते हैं हिंदी में। मैं डैश हूँ, और आप यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास खुश, दुखी। अब बताइए क्या होगा हिंदी वाले में, मैं डैश हूँ, खुश या दुखी। ठीक है, तो आपको जो डाउट आ रहा है ये डाउट इसलिए आ रहा है क्योंकि कंटेक्स्ट क्लियर नहीं है। यहाँ पे क्या है, कंटेक्स्ट क्लियर नहीं है, तो बिना कंटेक्स्ट के आप बता नहीं सकते। लेकिन अगर हम यहाँ पे बोलते हैं मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, मैं डैश हूँ, तो आप बोलते हैं दुखी, और बोलते हैं मेरा सिलेक्शन हो गया, मैं डैश हूँ, तो आप बोलते हैं खुश। तो यह जो एक्स्ट्रा वाक्य है मेरा सिलेक्शन हो गया, यह जो एक्स्ट्रा वाक्य हम बोल रहे हैं मेरा सिलेक्शन हो गया, वही जो सेंटेंस है ना वो आपका कंटेक्स्ट है। ठीक है, तो we will miss the train, अगर यहाँ पे हम लिख देते एक एक्स्ट्रा वाक्य we will miss the train, तो आप बोलते हैं इसका मतलब सर आपके पास बहुत कम समय है, तभी आपको लगता है कि आपकी ट्रेन क्या है, छूट जाएगी। तो ये जो एक्स्ट्रा वाक्य यहाँ पे हम लिखेंगे we will miss the train, वही आपको क्या देगा, कंटेक्स्ट। और हम बोलेंगे we can still catch the train, अभी भी ट्रेन पकड़ी जा सकती है, तो आप बोलेंगे सर इसका मतलब अभी आपके पास समय है, तो यहाँ पे अ लिटिल होगा। तो वह जो एक्स्ट्रा सेंटेंस हम आपको दे रहे हैं ना, वही एक्स्ट्रा सेंटेंस आपको क्या प्रोवाइड करता है, कंटेक्स्ट प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो ये कंटेक्स्ट जब भी हम बार बार बोलेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि यह जो शब्द हम कंटेक्स्ट बोल रहे हैं इसकी मीनिंग क्या होती है। तो यह जो Idioms एंड Phrases का आप एक्सरसाइज करने जा रहे हैं, यहाँ पे एक वाक्य में कंटेक्स्ट दिया गया है और दूसरा वाक्य क्या है, इडियम को डिनोट कर रहा है कि उसमें इडियम मेंशन्ड है। ठीक है, तो आई होप आपको ये एनालॉजी समझ में आई होगी जो उदाहरण हमने दिया। एक बार कमेंट करके बता दोगे कि कंटेक्स्ट किसको कहते हैं, ये पॉइंट आपको क्लियर हो जाना चाहिए। ठीक है, चलिए, I hope मतलब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इतना लीप ऑफ फेथ हम लेके चल रहे हैं आपको लेकर के कि I can have faith on you. चलिए, तो यहाँ पे पहला वाक्य में कंटेक्स्ट दे रहा है, I always thought. देखिए ये जो ऑप्शन है आप तो हम बार बार ऊपर नीचे नहीं कर सकते, यही आपके पास कुछ पशु पक्षी थे, ठीक है, जिनके ऊपर में क्या है यह वाक्य बनना था। मतलब यह जो जितने भी Idioms हैं, अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, यह जो बोल्ड वाला हिस्सा है इसमें ऊपर से एक पशु या पक्षी डाल देंगे तो आपका ईडियम कंप्लीट हो जाएगा। जैसे यहाँ पे है look like something that the dash dragged in, तो यह आपका ईडियम है एक्चुअली जिसको आपको याद करना है। एक्स्ट्रा स्टेटमेंट नहीं बचा, कंटेक्स्ट होता है, ठीक है, कंटेक्स्ट होता है मतलब परिप्रेक्ष्य, मतलब आपको बैकग्राउंड पता होना चाहिए तभी आप जज कर पाएंगे, ठीक है। तो यह आपका ईडियम है, इसमें एक शब्द खाली मिसिंग है, वह शब्द कहाँ से आएगा, यह शब्द यहाँ से आएगा और इस शब्द के आने के बाद वो क्या है, ईडियम पूरा हो जाएगा। और जो उस ईडियम की मीनिंग होगी यहाँ ब्रैकेट में दी हुई है, कहाँ दी हुई है, ब्रैकेट में दी हुई है, तो आप समझ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला ईडियम है उसकी मीनिंग है, मीनिंग ऑलरेडी मेंशन्ड है, पहले ईडियम की मीनिंग दी हुई है, समवन विद अ सीक्रेट, कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास एक सीक्रेट हो, और यह जो सीक्रेट है, यह जो गुप्त चीज़ है, वह एक सीक्रेट एबिलिटी है, स्किल और अचीवमेंट, जो आपको बाद में पता चले। अगर किसी व्यक्ति के पास एक गुप्त क्षमता है ऐसी जिसके बारे में आपको पता नहीं था, जैसे एक व्यक्ति, बच्चा है आपके क्लास में, बड़ा ही बेतरतीब रहता है और नया नया उसने एडमिशन लिया है आपकी कोचिंग में, और एक दिन टेस्ट होता है और एकाएक क्या है आपको पता चलता है कि उसी ने टॉप किया है, तो आपने आशा नहीं की थी कि वह टॉप करेगा। जब आपको यह जानकारी मिलती है तो आप कहेंगे he is a dark horse. आप क्या कहेंगे, he is a dark horse. यानी डार्क हॉर्स कहने का मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास कोई गुप्त क्षमता हो या फिर जिसके द्वारा इतने अच्छे परफॉर्मेंस की आपने आशा ना की हो और वो बहुत बढ़िया परफॉर्म कर दे, तो आप उसको क्या कहेंगे, डार्क हॉर्स कहेंगे। तो जो पहला ईडियम है उसमें हमारा जाएगा डार्क हॉर्स, ठीक है। और डार्क हॉर्स की मीनिंग जो होती है वहाँ यह ब्रैकेट में दिया हुआ है, इस पीडीएफ को प्लीज़ डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। दो शब्दों में नहीं साहिल, कभी भी आप वाक्य के रूप में याद कीजिए, किसी भी चीज़ की जो मीनिंग होती है उसको एक्सप्लेनेशन के रूप में याद कीजिए, ठीक है। तो डार्क हॉर्स का मतलब someone with a secret, specially a secret ability, और इसके लिए कंटेक्स्ट दिया हुआ था। I always thought Lawrence was rather shallow and superficial. हमको लगता था कि हमेशा कि जो लॉरेंस है वो क्या है, सुपरफिशियल है। सुपरफिशियल का एक ऐसा व्यक्ति जो क्या है उतनी गहरी सोच नहीं रखता, बस वह मामूली चीज़ों के बारे में सोचता है। लेकिन कल, but yesterday I saw him reading a book of Renaissance poetry, लेकिन कल मैंने उसे रेनेसा पोएट्री की किताब पढ़ते हुए देखा। He is a bit of a dark horse, वो तो डार्क हॉर्स निकला, ठीक है। तो यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड विनर वाली मीनिंग नहीं जाएगी ना साहिल, क्योंकि आपने नहीं सोचा था कि ये व्यक्ति थोड़ी इतनी भारी भरकम किताबें पढ़ता होगा, लेकिन उतनी भारी भरकम किताब पढ़ते हुए मिल गया, तो क्या बोलेंगे, वो अनएक्सपेक्टेड विनर हो गया? नहीं, तो वह सीक्रेट है, मतलब उसके पास कोई सीक्रेट था, जो सीक्रेट किस रूप में था, किसी एबिलिटी के रूप में, उसमें एक क्षमता थी कि भाई वो क्या है, इस तरह की चीज़ों में भी रुचि रखता है। चलिए आगे देखा जाए तो अगले ईडियम की मीनिंग है हमारी, मीनिंग पहले से मेंशन्ड है क्या, to have a very dirty और अनटाइडी अपीयरेंस। अगर कोई व्यक्ति बड़ा ही गंदा दिख रहा हो, मतलब वह उसके बाल बेतरतीब हो, कपड़े बेतरतीब हो, तो आप उसको यह कह सकते हैं, ठीक है। I am not going out with you looking like that, तुम ऐसे दिखोगे तो मैं तुम्हारे साथ बाहर नहीं जाऊंगा या नहीं जाऊंगी। You look like something that the dash dragged in, तो यहाँ पे होगा cat dragged in. You look like something that the cat dragged in, ठीक है। ये पीडीएफ आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। नहीं, कैट ड्रैग्ड इन होता है, ये ईडियम है, इसमें आप अपने से शब्द नहीं डाल सकते, ये पहले से चले आ रहे हैं और इसकी यही मीनिंग होती है। तो अगर लिखा रहेगा look like something that the cat dragged in, तो इसका मीनिंग होगा to have a very dirty और अनटाइडी अपीयरेंस। तीसरा, तो तीसरे ईडियम की मीनिंग है a good view of something from a high position. अगर आपको कोई चीज़ काफ़ी अच्छे से दिख रही, क्यों अच्छे से दिख रही हो, क्योंकि आप काफ़ी ऊंचाई पे हैं, तो आप कह सकते हैं डैश आई व्यू, ठीक है। तो यहाँ पे वाक्य है, मैं चौदहवें फ्लोर पे रहता हूँ और so I have a wonderful dash eye view. तो यहाँ पे हो जाएगा, हाँ बिल्कुल सही है सुजीत आपका, बर्ड्स आई व्यू। आज फिर हम आपको क्या है एक्सरसाइज दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, बर्ड भरा जाएगा, ये सारे शब्द ऊपर में मेंशन है, ठीक है। कैट हमारा हो गया, बर्ड हमारा हो गया, हॉर्स हमारा हो गया, रिपीट भी होंगे इसमें से बहुत सारे शब्द। तो इस तरह से आप ये Idioms क्या याद कर सकते हैं। इसका सॉल्यूशन भी हम आपको अंत में दे देंगे, ठीक है। तो आपके पास ये क्या हो जाएगा, ये कंप्लीट पीडीएफ हो जाएगा। बट आप क्या कीजिए, इससे क्या होता है ना, रिपीट होने से ज़्यादा आसानी से याद होता है। चलिए, तो अगर आप ऊंचाई पे हैं और आपको काफ़ी दूर तक कुछ दिखता है, आप कुछ भी दूर तक देख सकते हैं, तो उसे कहते हैं बर्ड्स आई व्यू। अगला है टू एनॉय समवन, किसी को तंग करने के लिए इस ईडियम का प्रयोग करते हैं। तो get my dash, get my dash या गेट समवन्स डैश का मतलब होता है किसी को बहुत ज़्यादा क्या करना, तंग करना। तो it really gets my dash the way she keeps interrupting all the time. बार बार जो तंग करती है उससे मैं बहुत परेशान होता हूँ, उससे मुझे बहुत खिज होती है। तो गेट माई क्या होना चाहिए ये थर्ड में, तो बर्ड, ठीक है। तो गेट समवन्स बर्ड का भी अर्थ होता है किसी को क्या करना, तंग करना, ठीक है। तो इसको याद करते चलिए। हिंदी की ज़रूरत लगे तो हिंदी लिख लीजिएगा, क्योंकि जब हम आपको एक्सप्लेन कर रहे हैं तो आपको तो दिख ही रहा होगा, समझ में आ रहा होगा, ठीक है।
आगे यहाँ पे जो अगला इडियम है पाँच नंबर में, उसकी मीनिंग है, आ, हमेशा idioms में ध्यान दीजिएगा कि इसको थोड़ा प्रैक्टिस करने में आपको क्या है दिक्कत होती है और यह उतना मतलब नीरस ही होता है, बट इसको क्या है याद करना है, ठीक है। चलिए आगे देखा जाए, इसको याद कीजिएगा। अगला जो इडियम है वो कह रहा है to be very involve in something, किसी चीज़ में, में बहुत ज़्यादा क्या रहना, इन्वॉल्व रहना, ठीक है। That you think is important, जो आपको क्या लगे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे। In a way that other people find annoying, लेकिन यह दूसरों को क्या लगता है, अनोइंग लगता है। मतलब आप किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा समय बिताते हैं, आपको लगता है यह बहुत ज़रूरी ज़रूरी है, लेकिन दूसरे लोगों को क्या है बहुत ही अजीब लगता है, बहुत ही ज़्यादा उनको क्या है खिज होती है। तो हम लोग कहते हैं अ बी या फिर बर्ड इन his bonnet, ठीक है, a bee in his bonnet या फिर a bird in his bonnet, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो कोई चीज़ जिसमें आपको क्या है, आपको बहुत ज़्यादा रुचि हो लेकिन दूसरों को क्या हो, परेशानी हो, तो कहते हैं बी या फिर बर्ड इन his bonnet या हर बॉनेट या माई बॉनेट या पॉजिटिव कोई सा भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सात नंबर पे आइएगा। सात नंबर पे जो हमारा इडियम है उसकी मीनिंग है to tell someone something that was suppose to be secret. किसी को कोई एक ऐसी चीज़ बताना जो सीक्रेट था, मतलब जो किसी को बताना नहीं था, तो let the dash out of the bag हम लोग यूज़ करते हैं। Let the dash out of the bag, यानी किसी को कोई सीक्रेट क्या करना, बता देना। किसी को क्या बता देना, सीक्रेट बता देना। रुक जाइए, पाँच नंबर, पाँच नंबर हमने गलत, ठीक है, एक छूट गया है इसका मतलब, ठीक है, चार नंबर मिस हो गया था और हमने आंसर जो तैयार करके रखा था। चलिए चार नंबर मिस हो गया, चार नंबर पहले बता देते हैं। How did I did I know that you were going out with Lucy. तो एक एक्सप्रेशन जिसका प्रयोग हम यह बताने के लिए करते हैं कि हम आपको नहीं बताएंगे कि यह बात हमें कहाँ से पता चली, उसके लिए यूज़ करते हैं एक idiom a little dash told me, ठीक है। तो यहाँ पे होता है a little birdie told me या फिर बर्ड टोल्ड मी। इसका मतलब होता है कि हम आपको नहीं बताएंगे कि हमको कहाँ से पता चला। और गेट समवन्स गोट का मतलब होता है किसी को क्या करना, तंग करना, ठीक है, ये मिस हो गया था।
आगे, किसी को कोई ऐसी चीज़ बताना जो सीक्रेट होनी थी तो let the cat out of the bag होता है इसका, ठीक है। Let the cat out of the bag इसकी मीनिंग होती है to tell someone something that was suppose to be a secret. कोई एक ऐसी चीज़ किसी को बता देना जो रहस्य रखना था, जिसको बताना नहीं था, ठीक है। चलिए आगे देखिए आठ नंबर। आठ नंबर में ईडियम है looking very wet and cold, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति क्या है, मतलब भीग करके आया है और उससे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है, तो आप उसको कह सकते हैं कि you look like a drowned dash, you look like a drowned dash, तो यहाँ पे होगा रैट, ठीक है। कि अगर कोई व्यक्ति बारिश में से भीग कर आया है, किसी कहीं से भीग के आया है और ठंड से कांप रहा है, तो आप कह सकते हैं you look like a drowned rat. आगे देखेंगे एन एक्सट्रीमली लॉन्ग टाइम, इस ईडियम का प्रयोग हम लोग बहुत लंबे समय अंतराल को डिनोट करने के लिए करते हैं, एन एक्सट्रीमली लॉन्ग टाइम। तो इसके लिए होता है बच्चा डॉग्स ईयर, ठीक है। डॉग्स ईयर्स का मतलब होता है बहुत ज़्यादा लंबा पीरियड, बहुत ज़्यादा लंबा समय, ठीक है। आगे देखिएगा गॉन टू द डैश, इसका अर्थ होता है not as good at it was in the past. अगर कोई चीज़ अब वैसी नहीं रही जैसे पहले थी तो हम बोल सकते हैं it has gone to the dash, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं it has gone to the dogs, ठीक है। जैसे कोई आप बोलिएगा चलो उस रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं, बचपन मतलब जब हम लोग कॉलेज के दिन में थे तो वहीं खाना खाते थे, बोले नहीं नहीं यार अब वो रेस्टोरेंट क्या है बर्बाद हो चुका है। तो आप इस बात को अगर अंग्रेज़ी में बोलना चाहें तो आप कह सकते हैं it has gone to the dogs. क्या बोल सकते हैं आप? It has gone to the dogs. सब लोग हो या चले गए? कोई एक्टिविटी नहीं है, कोई जवाब नहीं है, क्या बात है? एक सुजीत के अलावा कोई जवाब नहीं दे रहा। डॉग्स ही क्यों होगा सर? डॉग्स इसलिए होगा विकास क्योंकि ये इडियम है। जैसे हम लोग बोलते हैं हथेली पे दही जमाना, तो क्यों नहीं बोलते हैं तलवे पे दही जमाना या टकले पे दही जमाना या गाल पे दही जमाना? क्यों बोलते हैं हथेली पे दही जमाना? क्योंकि ये कहावत है, ये कहावतें इसी तरह से चली आ रही हैं। हाँ फिक्स है, ठीक है, ये सारे फिक्स हैं, इसलिए हम आपको समझा रहे हैं। सुनने से क्या होता है, आसानी से याद होता है, तो हम आपको बोलते चलेंगे और आपको क्या होगा, याद होना होगा तो हो जाएगा, नहीं तो इसका तो ऐसे भी प्रिंटेड फॉर्मेट क्या है आपको हम दे रहे हैं सबको, ठीक है। पीडीएफ ऑलरेडी दिया हुआ है, सॉल्यूशन नोट कर लीजिएगा उसमें। चलिए आगे देखा जाए, इस ईडियम की मीनिंग होती है टू बी सस्पिशियस, संदेह होना, या फिर इस यह कहना कि हमें लग रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है। वो नहीं बोलते हैं सीआईडी में, हमने कभी नहीं देखा, भगवान कसम नहीं देखा, सिर्फ मीम्स देखे और जोक सुने हैं, ठीक है। कुछ तो गड़बड़ है दया, तो इसको अंग्रेजी में बोल सकते हैं I smell a rat Daya. Sujeet का अच्छा है Idioms एंड Phrases, ठीक है। सुजीत SSC का विद्यार्थी है, ठीक है, है ना सुजीत <laughs> SSC का विद्यार्थी। जैसे है ना, हमसे लोग पूछते हैं कि सर आपने दोनों परीक्षाएँ कैसे क्रैक की, बैंकिंग और SSC दोनों, और एक ही साल में, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि मेरा क्या है, जनरल इंग्लिश जनरल मैथ सब कुछ सही था, बट एक मार्केट में क्या है ना, क्लियर बाइफर्केशन है। SSC का बच्चा अलग रास्ते चलता है और बैंकिंग का बच्चा अलग रास्ते चलता है, दोनों के रास्ते अलग अलग होते हैं, ठीक है। बट अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं तो धीरे धीरे आप दोनों के रास्ते सेम हो जाएंगे। आप कोई भी थर्ड एग्ज़ाम की भी अगर तैयारी करते हैं जिसमें इंग्लिश पूछता है तो आपको फिर से अलग से रास्ता नहीं अपनाना पड़ेगा, ठीक है। आगे है, हम पूरा वाक्य नहीं यूज़ करें, वो कंटेक्स्ट है। कंटेक्स्ट तब रहता है जब मीनिंग नहीं दिया रहता है। यहाँ पे मीनिंग दी हुई है ना, to eat a lot of food, ठीक है, ठीक है। तो अगर कोई बहुत ज़्यादा भोजन कर रहा हो तो उसको बोल सकते हैं make such a dag of yourself, ठीक है, make such a dash of yourself, ठीक है। तो पिग होता है, ज़्यादा खाने के लिए कौन जाना जाता है, हॉग या फिर पिग, दोनों टर्म होते हैं, दोनों ही टर्म क्या है आप सुअर के लिए इस्तेमाल करते हैं। रवि, हमारी बहुत दुख भरी कहानी है, आपको भरोसा नहीं होगा कि हमने क्या है, जब हमारा ग्रेजुएशन हुआ तो अपने अपीयरिंग ईयर में I was twenty seven years old और वो मेरा फर्स्ट और लास्ट अटैम्प्ट था, ठीक है, फर्स्ट और लास्ट दोनों अटैम्प्ट था। और हमें तो ग्रेजुएशन करने के बाद हमने सोच, मतलब ग्रेजुएशन भी हमें क्या कह सकते हैं, हम बिल्कुल भटके हुए प्राणी थे, ठीक है। बट एकाएक लोगों ने बोला कि क्या करोगे अब, बोले बस जो सब करते हैं, सरकारी नौकरी। तो लोगों ने कहा कि इसके लिए तो सत्ताईस एज है, तो हम बोले सत्ताईस है जिसकी उसके लिए भर लेते हैं, फिर जिसके लिए अट्ठाईस एज होगी उसको भरेंगे। तो सत्ताईस के एज में हमने CGL भरा, भगवान की कृपा से फिफ्थ रैंक आया। उसके बाद सबने कहा कि भाई कुछ ऊंचा करो, तुम्हारा फिफ्थ रैंक आया, तुम तो बहुत टैलेंटेड हो। तो हमने कमीशन की तैयारी में हाथ डाला, एज लिमिट उस समय कम थी, एक अटैम्प्ट में हुआ नहीं, तब तक SSC छूट चुका था, ज्वाइन किया नहीं था। लोगों ने बोला कि अब क्या करोगे, हम बोले वो करेंगे जो अट्ठाईस का आयु में हो सकता है। तो फिर हमने बैंकिंग की, तो फिर सेवेंथ रैंक आया।
ठीक है, तो उसके बाद 2014 में क्या है, दो पदों के लिए एज बढ़ाई गई थी SSC के लिए, तो फिर हमने एग्ज़ाम दिया। दो पद थे, एक ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट और दूसरा था सीबीआई। हमने सीबीआई ही पहला ऑप्शन चुना, हमें वो मिल गया। बट जब हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में उस समय हम थे, तो हमने जब रिज़ाइन करने की बात की तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने हमें अपने घर से दो मिनट की दूरी पे पोस्टिंग दे दी कि क्यों रिज़ाइन करोगे। फिर हमने सोचा कि नौकरी में कुछ रखा नहीं है, छः सात साल नौकरी करने के बाद आदमी को ऐसे भी क्या है, विमुख हो जाता है। तो इसलिए हमने कोई रास्ता नहीं अपनाया, हमारी जो स्कूलिंग थी उसी के बदौलत हमने क्या है, नौकरी की है। और हमारा पुराना विद्यार्थी समीर इस तरह से बीच में प्रकट हुआ। चलिए तो आगे देखा जाए थर्टीन, चलिए तेरह नंबर में देखते हैं। Do you think I will pass my driving test, ठीक है, तो to have no chance at all of doing something. तो अगर आप किसी को कहना चाहते कि ना तुम्हारा क्या है, मतलब तुम्हारी कभी भी क्या है, तुम्हारा सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है, तुम्हारा कभी भी सिलेक्शन नहीं होगा, यानी आप बताना चाहते हैं कि तुम्हारा बिल्कुल भी चांस नहीं है, तो आप बोल सकते हैं have a cat in hell's chance, cat in hell's chance. तो आप लोगों में से आ, किसी ने अगर ये मूवी देखी होगी दी ममी, कितने लोगों ने द ममी देखी है हॉलीवुड वाली, किसी ने देखी है नहीं देखी है? तो उसमें जो मम्मी रहती है उसको बिल्ली से डर लगता है, ठीक है, उसे किससे डर लगता है? बिल्ली से डर लगता है। उसे बिल्ली से इसलिए डर लगता है क्योंकि आ, बिल्ली जो होती है ना वो नर्क के द्वार की रक्षक होती है, ठीक है, और तो इसे ये क्या होता है, तो उसे बिल्ली से डर लगती है। तो बिल्ली कभी नर्क के अंदर नहीं मिलेगी, जब भी मिलेगी तो बाहर। तो जिस तरह से नर्क में बिल्ली का मिलना असंभव है, उसी तरह से उतना ही तुम्हारा भी मौका है, यानी this thing is impossible for you. अच्छा कोई बात नहीं, हमारा यही है, हमारा फिल्में, कहानियाँ, लिटरेचर, इन्हीं सबसे हमारी इंग्लिश है। चलिए आगे है, to be in a situation that you know nothing about or are not used to, ठीक है, तो उसमें आपको ध्यान होगा स्नेहा अगर आपने देखी है तो। अगर आप किसी को कहना चाहते हैं कि भाई, या फिर बताना चाहते हैं कि इस परिस्थिति से हम बिल्कुल अनजान हैं, हमको इसका बिल्कुल अंदाज़ा नहीं है, तो आप कह सकते हैं I feel like a fish out of water, यानी हम इस परिस्थिति में उतने ही कंफर्टेबल हैं जितना कंफर्टेबल पानी से बाहर फिश यानी मछली महसूस कर सकती है, हम उतने ही कंफर्टेबल, यानी बिल्कुल ही कंफर्टेबल नहीं है। सोलह में है चलिए गुड इवनिंग सबको। सोलह नंबर में कह रहा है, मीनिंग है information that comes from someone who is directly involve in this case. ठीक है, तो अगर जिस व्यक्ति के बारे में बात है उसी व्यक्ति से अगर आपको कोई जानकारी मिलती है, ठीक है, तो आप कह सकते हैं फ्रॉम the horses mouth. क्या कह सकते हैं आप? फ्रॉम the horses mouth, यानी उसी से वह बात सुनना जिसके बारे में बात कही जा रही है, तो आप कहेंगे फ्रॉम the horses mouth. ठीक है, तो फ्रॉम the horses mouth का मतलब होता है कि जिस व्यक्ति के बारे में बात कही जा रही है उसी के मुंह से। ठीक है, तो फ्रॉम the horses mouth. सोलह नंबर में आइएगा, to think you are very clever and important. ठीक है, यह सोचना कि आप क्या है, बहुत ही समझदार हैं और बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ठीक है, तो मतलब अगर आप यह बताना चाहते हैं कि हम क्या हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट आदमी हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, इस इडियम का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो बताइए यहाँ पे क्या होना चाहिए। तो बीज नीज होगा बच्चा। ठीक है, क्या होगा? बीज नीज का मतलब होता है बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत ही ज़रूरी। चलिए सत्रह नंबर में देखेंगे। आगे है someone who is not friendly. अगर कोई व्यक्ति फ्रेंडली ना हो, बहुत ज़्यादा मिलनसार ना हो, तो आप उसको क्या है, यह कह सकते हैं अ कोल्ड डैश। तो अ कोल्ड फिश होता है। ठीक है, इसका यहाँ कहने का मतलब होता है कि कोई व्यक्ति बिल्कुल ही मिलनसार नहीं है। आगे है, अगर कोई व्यक्ति बहुत ही शांत हो, बहुत ही शर्मीला हो, तो आप कह सकते हैं wouldn't say boo to a dash. ठीक है, इडियम है, इसको सीधे याद करना होता है, इसको रख लीजिएगा। Wouldn't say boo to a goose कहने का मतलब होता है कि कोई एक ऐसा व्यक्ति है जो बहुत ही शर्मीला है, बहुत ही ज़्यादा शांत है, तो आप कह सकते हैं ही या she wouldn't say boo to a goose. उन्नीस में आएंगे।
ऐसा काम जो क्या है जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और बहुत ही ज़्यादा बोरिंग हो। नहीं, गिव अ कोल्ड शोल्डर होता है बच्चा, ठीक है। अगर आप किसी को कह रहे हैं, यह नहीं कह सकते Mohan is a cold shoulder, आप कह सकते हैं कि Mohan gave me a cold shoulder. आप यह नहीं बोल सकते कि Mohan is a cold shoulder. तो अगर आपको मोहन को रिप्रेजेंट करना हो किसी इडियम के द्वारा तो आप बोल सकते हैं Mohan is a cold fish, ठीक है। या आप बोल सकते हैं Mohan gave me a cold shoulder, ठीक है। तो व्यक्ति के लिए आता है कोल्ड फिश और व्यवहार के लिए आता है टू गिव कोल्ड शोल्डर, ठीक है। चलिए, तो वैसे काम को क्या कहेंगे जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत चाहिए और जो क्या होता है बहुत ही बोरिंग होता है, ठीक है, मतलब तो उसे कहते हैं गधा मजदूरी, to do the donkey's work, ठीक है। गधा मजदूरी का मतलब होता है एक नीरस लेकिन बहुत ज़्यादा थकाने वाला काम करना, तो डू द डंकीज वर्क, ठीक है। चलिए अट्ठारह में आइएगा, सॉरी बीस number, to be able to see what people are doing without them noticing you, यानी किसी पे नज़र रखना, ठीक है। आप किसी पे नज़र रख रहे हैं, वह क्या कह रहा है वह सुन रहे हैं, वह क्या बोल रहा है वह सुन रहे हैं, वह क्या कर रहा है यह आप देख रहे हैं। गुड इवनिंग दिनेश, बट उनको पता नहीं चल रहा है कि आप ऐसा कर रहे हैं, तो हम कहेंगे a fly on the wall, ठीक है। जैसे हम तुमको बोलेंगे कि जाओ वहाँ जाना और सब कुछ सुन के आना, तो अंग्रेजी में हम बोलेंगे go and be a fly on the wall. और इस तरह से चुपके से जाना जैसे दीवार पे क्या हो, मक्खी बैठी हो, सब कुछ सुनना सब कुछ देखना, लेकिन उड़ोगे तो फिर पता चल जाएगा लोगों को, ठीक है। तो a fly on the wall का मतलब होता है to be able to see what people are doing without them noticing you, यानी जो लोग कर रहे हैं या कह रहे हैं वह सुनना वह देखना, लेकिन उनको पता ना चले कि आप देख रहे हैं। अच्छा, ये जो है ना, जो अभी हम वर्ड्स डाल रहे हैं रवि, ये ऑप्शन ऊपर में दिया हुआ है, देखो ये सारे Idioms हैं, इसका कोई हिंट नहीं होता, ठीक है, इनको याद करना पड़ता है, ठीक है। इसमें से कुछ हम पहले से देख करके बैठे हुए हैं जो हमें नहीं आते थे, और हम सिर्फ आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं एक एक्सरसाइज के माध्यम से। ये सारे शब्द यहाँ दिए हुए हैं, ठीक है। और यह जो पीडीएफ है वीडियो के लिंक में है, ठीक है, और इसका जो सॉल्यूशन है वो हम अंत में आपको भी दे देंगे, ठीक है। तो इसलिए हम आप यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हम ऑलरेडी क्या है इसको देख चुके हैं। जो आते थे उनको तो हम सीधे यूज़ कर रहे हैं, जो हमें नहीं आता है वो हमने पढ़ के रखा है, ठीक है, वो हमने पढ़ के रखा है, हम बार बार ऑप्शन आपको नहीं दे सकते हैं। और ये दूसरी क्लास है, पिछले क्लास में इसका जिक्र हुआ तो पिछले क्लास में पीडीएफ दे दिया गया था जो वोकैब की क्लास हुई थी, ठीक ना। तो इसलिए आपको लग रहा होगा कि सब कुछ नया है, हम कहीं से लिख दे रहे हैं, तो आप समझिए कि हम आपको वोकैब लिखा रहे हैं, आप उसको नोट कीजिए, ठीक है। और ये पीडीएफ बाद में डाउनलोड कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे डाली हुई है, ठीक ना। आगे देखिएगा, अ सेलिब्रेशन For a woman who is about to get married in which only her women friends take part. तो ये एक समारोह होता है जिसमें सिर्फ वो स्त्री शामिल होती है जिसकी शादी हो रही है अपनी दोस्तों के साथ, सिर्फ फीमेल फ्रेंड्स के साथ, तो उसको कौन सा नाइट कहेंगे? ठीक है, तो हेन नाइट कहते हैं, ठीक है, या फिर पुरुष होते हैं तो उनके लिए बैचलर पार्टी होती है और महिलाएं होती हैं तो उनके लिए कहते हैं बैचलरेट पार्टी या फिर हेन नाइट, ठीक है। ये वो शादी जिस महिला की हो रही होती है, अपने यहाँ नहीं होता, ये विदेशों का कॉन्सेप्ट है। इस एक्सप्रेशन का प्रयोग हम लोग यह बताने के लिए करते हैं जो 22 नंबर में है कि आप बहुत ज़्यादा भूखे हैं। आप क्या है, आप बहुत ज़्यादा भूखे हैं, तो आप बोलते हैं कि हम यह खा जाएंगे, तो I could eat a horse, हम क्या एक पूरा का पूरा घोड़ा खा सकते हैं, हमें इतनी भूख लगी है, ठीक है। तो अगर आप यह बताना चाहते हैं कि I am very hungry, तो आप इस इडियम का प्रयोग कर सकते हैं, I could eat a horse, ठीक है। चलिए आगे, यह शब्द कुछ दिन पहले क्लोज टेस्ट में हमने बताया था, तो हमको तेईस नंबर का सबसे आंसर चाहिए। तेईस नंबर को हमने क्लोज टेस्ट में बताया था, जो एक क्लोज टेस्ट था ना थाईलैंड, थाईलैंड को लेकर के सवा सौ वाला क्वेश्चन का जो क्लोज टेस्ट था, उसमें someone who lends money to people and charges them a very high rate of interest, एक ऐसा व्यक्ति जो लोगों को उधार देता है और बहुत ज़्यादा उनसे ब्याज लेता है, उसको कहते हैं लोन डैश, और डैश की जगह पे कोई पशु या फिर पक्षी का नाम आएगा। चलिए तेईस नंबर का जवाब दीजिए प्लीज़, गलत सही कुछ भी बोलिए। ये जो क्लोज टेस्ट हमने आपको पढ़ाया था उसमें भी इसका जिक्र किया था, ठीक है। एक सौ पच्चीस क्वेश्चन वाला कराया है ना क्लोज टेस्ट हमने, उसमें था यह बच्चा। तो I hope आप में से कोई आंसर दे पाएगा, या तो कोई उपलब्ध नहीं है या फिर कोई बोलेगा नहीं। नहीं, लोन शार्क होता है। क्या होता है? लोन शार्क। बाप रे, तुम लोग कैसे भूल जाते हो बच्चा। या तो क्लोज टेस्ट की क्लास तुम लोगों में से कुछ लोगों ने नहीं की है। हमने क्लोज टेस्ट की क्लास में जो एक तारीख वाला जो एक सौ पच्चीस क्वेश्चन वाला क्लोज टेस्ट था, उसमें यह लोन शार्क टर्म क्या है कि बहुत बार आया था, इतनी बार आया था कि हम कह नहीं सकते हैं। रुक जाइए, हम सर्च कर देते हैं इस पेज पे। वो थाईलैंड वाला था, मतलब हमें इतना याद है और आप लोगों को नहीं याद है, जबकि ये आप लोगों के लिए था। तो यूज़ करने से क्या होता है ना कि Idioms एंड Phrases क्या होते हैं, याद होते हैं। एक सौ पच्चीस क्वेश्चन थे इसमें, इसी में से था कहीं, बताते हैं, तीन चार बार आया था और ये काफ़ी बढ़िया आर्टिकल था।
हाँ चलिए यही वाला था, थाईलैंड वाला जो आ गया ना, ठीक है। इसको थोड़ा कचरा कम कर देते हैं, इसमें बताते हैं, इसी में था, ये देखिए मिला लोन शार्क्स। तो बताइए इतना आप लोग पीछे पढ़ते हैं, यही सारा ना जो ये जो पढ़ते हैं हम लोग, इन्हीं सारी चीज़ों से धीरे धीरे क्या होता है, याद होता है आदमी को, जो आप यूज़ किए रहते हैं पहले से, ठीक है। रेगुलर रीडिंग, रेगुलर प्रैक्टिस, मतलब हमें रेफरेंस तक याद है कि हमने आपको कहाँ पढ़ाया है और आपको याद नहीं है, ये गलत बात है, ठीक है। ये सवा सौ क्वेश्चन का था, इसको ज़रूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। चलिए, तो यहाँ पे लोन वेल नहीं बल्कि क्या होता, लोन शार्क होता। आगे देखते हैं, तो किसको कहेंगे, जो व्यक्ति नहीं है वो नहीं है, लाला माँ के कंगन कहाँ है, उस तरह के व्यक्ति को लोन शार्क कहते हैं। चलिए चौबीस में है, somebody who is unpleasant with other people, एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के साथ क्या है अच्छा व्यवहार नहीं करता है, उसको डैश बैग कह सकते हैं। उसको क्या कह सकते हैं, डैश बैग कह सकते हैं। चौबीस नंबर, रैट बैग कहते हैं बच्चा, ठीक है, रैट बैग, और अगर गाली के सेंस में हो तो डूश बैग कहते हैं, बट रैट बैग क्या है, जो फॉर्मल टर्म है जो आप यूज़ कर सकते हैं एक ऐसे व्यक्ति के लिए जो इस, जो क्या है बहुत ही नास्टी हो, जो दूसरे लोगों के साथ बढ़िया से व्यवहार नहीं करता हो, ठीक है। एक ऐसा व्यक्ति जिसको क्या है हमेशा उसकी वाइफ या फिर उसकी जो फीमेल पार्टनर है वो क्या है कोई ना कोई क्या है आदेश देती रहती है, उसको हमेशा डांटते फटकारते रहती है कि आप तो बिल्कुल नालायक हैं, ये हैं वो हैं, वैसे व्यक्ति को कहेंगे, क्या कहेंगे? अच्छा हाँ, सुजीत का आंसर आ चुका है, हेन पेक्ड। क्या कहेंगे? हेन पेक्ड। किसको हमेशा इसकी बीवी क्या करती रहती है, तंग करती रहती है। आगे देखेंगे, डू समथिंग वेरी बैडली। अगर कोई व्यक्ति कोई काम बहुत बुरे ढंग से करते हैं तो आप कह सकते हैं you made a dash ear of it. छब्बीस में you made a dash ear of it, नहीं पिग ईयर होगा बच्चा, पिग्स ईयर, ठीक है। हाँ देखो संभव को पता है, SSC के बच्चों की यही बात है कि कोई इतना टफ चीज़ उनको पता होगा, क्यों? क्योंकि उनको वोकैब बहुत याद करना होता है, तो कई बार बहुत ही टेढ़ी चीज़ों बता देंगे जो आपको आश्चर्य हुआ कि इसको कैसे पता है। इसलिए पता है क्योंकि याद करते हैं, SSC के बच्चे बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है। हमारा पढ़ाने का उद्देश्य यही है कि हम चाहते हैं कि कम मेहनत में आपको बहुत ज़्यादा नंबर आए। SSC का बच्चा बहुत मेहनत करता है, ये सिंपल नहीं है, ये हमको क्या है ना तो बैंक का संभव, लेकिन तुमको याद है, ये हमको देखना पड़ा था, ठीक है। दो तीन ऐसे हैं जो हमने देखे जो हमको पहले से नहीं आते थे, ये खुद हमने भी देखा है इसका आंसर तो उसमें, लेकिन संभव ने इसका आंसर क्या है मार्क करके बता दिया। तो अगर कोई काम बहुत बुरे ढंग से करता है तो आप बोलेंगे मेड अ पिग्स ईयर। कभी आप आ, सुअर का कान देखिएगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि भगवान ने वहाँ कितना बैड जॉब किया है। चलिए सत्ताईस में है, किसी के लिए बहुत ज़्यादा मुसीबतें खड़ी करना या फिर उनके सारे प्लान पे पानी फेर देना, ठीक है। कुक्ड माई डैश, ठीक है, तो गूज होता है, कुक समवंस गूज हो सकता है, यानी आप कोई भी पॉजिटिव यूज़ कर सकते हैं। कुक्ड माई गूज का मतलब होता है किसी के लिए बहुत ज़्यादा मुसीबतें खड़ी करना या किसी के सारे प्लान क्या है चौपट कर देना। तो जिसका कीजिएगा वो यहाँ पे कुक्ड his गूज, यानी उसका प्लान ख़राब कर दिया, ठीक है। अगर आप यह बताना चाहते हैं कि हमको क्या है और भी ज़रूरी काम है, यानी इस काम से भी ज़रूरी काम है मेरे पास, तो आप बोलेंगे I have got bigger dash to fry, I have got bigger dash to fry, ठीक है। तो इसका मतलब हमको इससे भी ज़्यादा ज़रूरी काम क्या है करना है, तो क्या होता है फिश टू फ्राई। बिल्कुल सही है तुम्हारा, आर्यमन का भी सही है। हमारा जो भारत आर्मी हो बैंक ऑफ इंडिया में है बेचारा, ठीक है, और कई बार वो बैंक में से क्लास कर रहा होता है, ठीक है। तो आप लोगों ने वो वीडियो देखी है ना जिसमें क्या होता है सॉलिटेयर खेल रहा होता है, तो कई बार लोग सॉलिटेयर नहीं खेल रहे होते हैं, कई बार जो आ, काउंटर के पीछे बैठे बैंक के कर्मचारी होते हैं वो यूट्यूब पे अपनी इंग्लिश और मैथ्स भी सुधार रहे होते हैं, ठीक है। चलिए आगे है to have a lot of fun. आपको अगर बड़ा मज़ा आ रहा है तो आप कह सकते हैं a dash of a time, ठीक है, आप कह सकते हैं a dash of a time. तो सबसे बड़ी जो जीव है दुनिया में वो कौन सा है, वेल है, तो a whale of a time. संभव का बड़ा सही है, या फिर संभव के पास ये बुक पहले से होगी, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो हम लोग तो हमेशा क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, कर सकते हैं नहीं, कोई अगर हमसे ज़्यादा जानता है तो हम लोग क्या बोलते हैं, चोरी किया होगा, ठीक है। तो a whale of a time, but ये याद हो सकता है क्योंकि बच्चे याद करते हैं, हमने देखा वो क्या बहुत रटते हैं बच्चे, ठीक है। हाँ, अच्छा संभव ने होमवर्क किया है। चलिए आगे देखेंगे, water of a dash back. इसका प्रयोग हम यह बताने के लिए करते हैं कि इसके इसको कुछ भी कहोगे तो इसको फ़र्क नहीं पड़ता, इसके ऊपर कोई बात नहीं टिकती। जैसे इसकी पीठ पे कोई पानी नहीं टिकता, उसी तरह से इसके शरीर पे कोई भी बात नहीं टिकती। तो यहाँ पे कौन से पशु या पक्षी का हम लोग नाम लेंगे, water of a dash back, हाँ डक। तो जिस तरह से डक क्या होता है ना कि वो पानी में रहने वाला पंछी है ना, तो उसके पीठ पर से जैसे क्या होता है पानी फिसल जाता है, उसी तरह से इसके शरीर पे कोई बात नहीं टिकती, इसको कुछ भी कह दो इसको फ़र्क नहीं पड़ता। तो आप ये समझ रहे हैं ना कि यह जो बोल्ड वाला है वो आपका ईडियम है, और यह जो ब्रैकेटेड पोर्शन है जिसको हम हर जगह हाईलाइट हाईलाइट कर दे रहे हैं वह आपका क्या है, वह उसका मीनिंग है, ठीक है। और हम हिंदी में समझा दे रहे हैं और इसकी पीडीएफ आपको ऑलरेडी हम दे चुके हैं, इससे आपको याद हो जाएगा। और अगला एक्सरसाइज जैसे ही क्लास खत्म होगी हम दे देंगे और कल इसका एक्सप्लेनेशन करा देंगे। पहले रिकॉर्डिंग सोचे थे रिकॉर्डिंग, लेकिन रिकॉर्डिंग बहुत बड़ी थी, लगभग पाँच जी बी हो गई थी, इसलिए हमने उसको हटा दिया। डबल मेहनत पड़ी, बट मन लग रहा है आपसे बातचीत भी, मतलब एक ही तरह से हम बोल पा रहे हैं, बट आप लिख के हमसे बात तो कर रहे हैं। आगे है, अगर आप if you are trying to do a lot of things quickly, अगर आप बहुत सारे काम जल्दी जल्दी में कर रहे हैं विदाउट बीइंग सेंसिबल और काम अबाउट it, मतलब आप बिल्कुल परेशान हैं और आप क्या है परेशान होकर के इधर उधर दौड़ रहे हैं और उस काम में लगे हुए हैं, तो कहते हैं running around like a headless chicken कहते हैं कई बार, ठीक है। हेडलेस चिकन, जिस तरह से, ठीक है, हेडलेस चिकन का मतलब होता है कि आप क्या दिशाहीन होकर इधर उधर दौड़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। एक रिक्वेस्ट फिर आपसे कहेंगे कि जैसे ये सेशन ख़त्म हो तो इस सेशन को लेकर के जो भी फीडबैक हो, जो भी हो, अच्छा हो बुरा हो, वो कमेंट में ज़रूर करोगे। इससे क्या होता है ना कि वीडियो को पॉपुलैरिटी हासिल करने में मदद मिलती है और हमें लगता है कि हमने इतनी मेहनत की तो इसका फीडबैक हमें मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जो आप कहते हैं चैट रिप्लाई में, वो सिर्फ हम देख पाते हैं। तो जब ये वीडियो ख़त्म हो जाए तो एक बार रिविजिट करके कमेंट सेक्शन में आकर के प्लीज़ जो भी लगे आपको वो कमेंट कर देना, ठीक है। अगला ईडियम है, इसकी मीनिंग होती है stop behaving as if he knows more और is better than anyone else. अगर आप किसी को यह कहते हैं कि तेज बनना बंद करो, ठीक है, तेज बनना बंद करो, मतलब जो कोई व्यक्ति होता है ना जो ऐसे बिहेव करता है कि हम सबसे बेहतर हैं, हम सबसे अच्छे हैं, तो आप उसको बोलना चाहते हैं कि भाई तेज बनना बंद करो, तो आप कहेंगे get off your high horse. Positive change हो सकता है, आप किसको बोल रहे हैं, ठीक है। अगर आप सेकंड पर्सन को बोल रहे हैं तो योर, थर्ड पर्सन को बोल रहे हैं तो हिज, तो ठीक है। तो तेज बनना बंद करो, get off his high horse, ये हो जाएगा आपका थर्टी टू का। People who receive too much money for the job they do, ऐसा व्यक्ति जिसको क्या है अपने काम के लिए बहुत ज़्यादा पैसे मिलते हैं उसको क्या कहते हैं, फैट डैश, ठीक है। तो फैट कैट्स कहते हैं बच्चा, ठीक है, फैट कैट क्या मतलब होता है? हाँ ठीक है। अब एक और बढ़िया खिलाड़ी हमारे मैदान में आ चुका है, रेशमा नाम है उनका, उनका भी रिप्लाई क्या है, काफ़ी सही है। और ये क्या है ना, ये सिंपल लेबर शो करता है कि आप लोग कितनी मेहनत करते हैं। अगर आपका ये सब ठीक है ना तो आप निश्चिंत रहिए, हमारे साथ दो तीन महीने में आपकी अंग्रेज़ी सुपर हो जाएगी, क्योंकि हम तो इतनी मेहनत कराते भी नहीं अपने बच्चों से जितनी आपसे करवा रहे हैं। हमारा कोई बच्चा होगा तो वो बोलेगा खेलते खाते हमारे दिन जाते हैं क्लास में। चलिए आगे देखा जाए, to not care about something at all, ठीक है, अगर आप किसी चीज़ की परवाह ही नहीं करते हैं, ठीक है, तो आप बोल सकते हैं don't give a dash what he thinks, ठीक है, मंकीज, ठीक है, चौंतीस में क्या होगा, मंकी, ठीक है, मंकीज होता है, कई बार रैट्स एस भी लोग बोलते हैं, बट ये क्या होता है ना, ये स्लैंग होता है, ये गाली की तरह इस्तेमाल होता है, तो हम लोग बोलते हैं डोंट गिव अ मंकीज, ठीक है। तो सुजीत तुमको तो पता ही होगा कि हम कितनी हम लोग मेहनत करते थे क्लास में, ठीक है। चलिए आगे है, अगर आप यह बोलना चाहते हैं to achieve two aims with one action, अगर आप एक काम करके दो लक्ष्य को भेदना चाहते हैं तो बोलेंगे kill two dash with one stone. तो इसका तो जवाब सबको ही दे सकता है, kill two dash with one stone, birds, हाँ ठीक है, एक तीर से दो शिकार, kill two birds with one stone. और ये आखिरी इडियम है आज का, ठीक है, to be very happy because something good has happened, कुछ अच्छा हुआ और इस कारण से आप बहुत ज़्यादा खुश हों तो आप कह सकते हैं he is like a dash with two tails, तो डॉग, ठीक है, और डॉग विथ टू टेल्स का मतलब है बहुत ज़्यादा खुश है, क्योंकि जब कुत्ता खुश होता है तो दुम हिलाता है, और जब दुम हिलती है ना तो लगता है कि दो दुम है, ठीक है, तो वही है। तो ये आज तक का इडियम था जो आपको टास्क दिया था, हम रेगुलर कर देंगे इस क्लास को, निश्चिंत रहिए। अस्सी पन्ने की ये किताब है, इसको पूरा ही हम आपको एक करा देंगे, ठीक है। तो एक सेकेंड के लिए आप सभी स्क्रीनशॉट ले लेंगे क्या? हम सॉल्यूशन का हमने अलग से पीडीएफ खोल के रखा है, प्लीज़ स्क्रीनशॉट सबको ले लो, ठीक है। आ, दो पार्ट में स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है, दो पार्ट में स्क्रीनशॉट ले लोगे। चलो ये बुक हम बता देंगे रवि आपको, ठीक है, बट अभी स्क्रीनशॉट ले लो तो इसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव तक का है, स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, ठीक है, नहीं तो पीछे जा कर के ले लेना, फाइव से आगे ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लोगे फिर हम अलग से पीडीएफ दे देंगे, बट इसमें क्या है कि अगले एक्सरसाइज का भी आंसर रहेगा ना, तो फिर आपको बनाने में नहीं बनेगा, तो फिर हाल आप स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में मैं पूरी बुक ही आपको दे देंगे जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तो। उन्नीस तक हो गया, ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लोगे, ठीक है, और ये आखिरी पार्ट का स्क्रीनशॉट ले लोगे, छत्तीस तक हो जाएगा, ठीक है। तो I hope सबको स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे। अगले एक्सरसाइज का जो पीडीएफ है वो आपको जो Telegram चैनल का लिंक है, Telegram चैनल पे चले जाना सबको, ठीक है। हम एक बार फिर से बता देते हैं Telegram चैनल कहाँ दिखेगा, और वहाँ चले जाना, अगले एक्सरसाइज का पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगा कम से कम एक दिन पहले, यानी आज रीडिंग का क्लास जब सात साढ़े सात या पौने आठ में ख़त्म होगा तो उसके बाद हम डाल देंगे और उसको बना करके आ जाना, ठीक है। एक बार हम रेफरेंस आपको दिखा देते हैं, ठीक है, तो आपको आसान हो जाएगा, ठीक है, कि कहाँ से ये है। Telegram चैनल है, चैनल ग्रुप और चैनल अलग अलग होते हैं। चैनल में सिर्फ हम बात कर सकते हैं, ग्रुप में क्या है कि आप भी सवाल पूछ सकते हैं। तो क्या है, चैनल पे जाना है, इस करेंट वीडियो जो वीडियो अभी चल रही है उसमें हम आपको बता दे रहे हैं कि पीडीएफ कहाँ है। कई सारे बच्चों को होता है, कई बार थोड़ी दिक्कत होती है, तो उनके लिए है। ये वीडियो जो आप लोग देख रहे हो, ठीक है, इसी में क्या है, यहाँ पे ये फाइल है जो अभी आप लोग यूज़ कर रहे हैं, मतलब जो अभी हमने एक्सरसाइज कराया, इसको डाउनलोड कर लोगे यहाँ से, ठीक है, तो ये डाउनलोड हो जाएगा तुम्हारा, ठीक है। और ये वाला जो लिंक है ना, ठीक है, ऊपर वाला जो लिंक है, ये दो लिंक है, एक है Doubts पूछने के लिए नीचे वाला यह Telegram वाला, और यह जो है ये स्टडी मटेरियल के लिए है, ठीक है। तो इस पर आप क्लिक करके और इस चैनल को ज्वाइन कर लेना, तो इसमें हम पीडीएफ डाल देंगे अगले क्लास की, ठीक है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। क्लोज का पीडीएफ नया आज डाल देंगे संभव, आप खुद सोचिए ना, बारह के बजे के करीब तो हम फ्री ही होते हैं, और फिर इसको प्रिपेयर करना था, आज मिल जाएगा आपको क्लोज टेस्ट का, उसी चैनल पे, सब मटेरियल के लिए उसी चैनल पे जाएंगे, ठीक है सब लोग। तो I hope सबको समझ में आया होगा। वीडियो ख़त्म होने के बाद प्लीज़ पब्लिक कमेंट्स कर देना। तब तक के लिए thank you. बस दो चार मिनट में मिलते हैं हम लोग, क्योंकि अब आपका शुरू होगा रीडिंग वाला, ठीक है।